हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर Phd's classes में। गाइस, हमारी जो सीरीज चल रही है Bank+ssc की 125 प्लस सेटों की, उसका आज छत्तीसवां पार्ट है और हमने जैसे सही वर्डों को भी ट्रिक के साथ लर्न करा है, आज के वर्ड्स भी भी ट्रिक के साथ लर्न करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये जो हमारी सीरीज चल रही है ये एम बी पब्लिकेशन की बुक से हम ten thousand plus words complete करेंगे विद ट्रिक के साथ। और उसके बाद आप कोई भी एग्ज़ाम दे लेना, बैंक, एसएससी, डिफेंस, या आप कोई पैसेज सॉल्व कर लेना, आर्टिकल पढ़ लेना, कुछ भी पढ़ लेना, इन वर्डों के अलावा आपको वर्ड नहीं मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के वर्डों को। गाइस, आज का जो हमारा पहला वर्ड है वो है हमारा स्टडी, जिसका हिंदी मीनिंग होता है कंटिन्यूअस या लगातार। और ये वर्ड भी आपका बार-बार कंटिन्यू ही आ रहा है। क्या होता है स्टडी? स्टडी की बात करूँ तो ये आपका एक एडजेक्टिव होता है और जिसका हिंदी मीनिंग होता है लगातार। और मैंने बताया था कि लगातार वह लड़का अपनी क्या कर रहा है, स्टडी कर रहा है, और कभी भी अपनी स्टडी को क्या है, रोकता नहीं है, लगातार करता है। इस टाइप की मैंने आपको ट्रिक बताई हुई है। अगर आपने नहीं देखी है पीछे की वीडियो तो जल्दी जाइए उन वीडियो को देखिए। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है गाइस हमारा क्या है, डिस्क्रिशनरी। डिस्क्रिशनरी जिसका हिंदी मीनिंग होता है स्वेच्छा पर निर्भर, या इसका एक वर्ड और होता है जिसको कहते हैं विवेक अधीन। विवेक अधीन कहते हैं जिसको, मतलब जो अपने निर्णय खुद लेता है वो स्वेच्छा पर निर्भर रहता है हर समय, स्वयं निर्णयगत, उसको कहते हैं डिस्क्रिशनरी। कैसे रिलेट करेंगे इसको हम विद ट्रिक के साथ, देखिए डिस्क्रिशनरी, डिस्क को मैंने रिलेट करा किससे, डिस्क को दिस से, कृष्णरी कृष्ण की, कृष्ण की नगरी, जो कृष्ण भगवान है उनकी नगरी, उनकी नगरी में लोग अपनी स्वेच्छा पर ही क्या होते हैं, निर्भर रहते हैं, स्वयं निर्णय लेते हैं वो अपने आप। कहते हैं ना कि पहले राम राज में क्या होता था कि भाई जो लोग जैसा चाहते थे वैसा ही हो जाता था, तो उसी ट्रिक से हम रिलेट करेंगे। स्वेच्छा पर अपने क्या रहते थे, निर्भर रहते थे। अगर मैं डिस्क्रिशनरी की बात करूं तो ये आपका क्या होता है, एक आपका एक एडजेक्टिव होता है। तो डिस्क्रिशनरी कृष्ण की, कृष्ण की नगरी में क्या स्वेच्छा पर हम क्या होते हैं, निर्भर रहते हैं या स्वयं निर्णयगत हम रह-, रहते हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा पे ऑफ। पे ऑफ इसका मतलब क्या होता है, सफल होना।
ठीक है, कैसे रिलेट करेंगे इसको ट्रिक के साथ? देखिए पे ऑफ, भाई पे, पे मतलब क्या होता है, किसी को पे करना कोई चीज़, जैसे पैसे पे करते हैं हम किसी को। तो आजकल अगर आप किसी को पैसे पे कर देते हैं तो आपका सफल होना क्या होता है, आप सफल हो जाएंगे। कहते हैं ना कि पैसे दो अपना काम करवाए, तो आजकल पैसे से आप सफल भी हो सकते हैं। इस ट्रिक को हम ऐसे भी लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड क्या है हमारा, कंसेंसस। गाइस ये वाला वर्ड भी पीछे आया हुआ है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप अभी तक इतने पार्ट अगर आपने देखे हैं ना, तो देखिए आपके वर्ड भी रि, रि, रिवाइज हो रहे हैं और, और यही वर्ड आपको आने वाले कोई भी एग्ज़ाम दे लेना, उसी में आपको यही वर्ड मिलेंगे। और ये जैसे जैसे ये रिवाइज हो रहे हैं ना, आपके इतने ये पक्के वर्ड हो जाएंगे कि आपको जो है माइंड में कभी भी फॉरगेट नहीं होंगे आपके। देखिए कंसेंसस पीछे आया हुआ वर्ड है, क्या होता है, ये एक नाउन होता है। इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, एग्रीमेंट या सहमति जहाँ पर होती है वहाँ पे कंसेंसस वर्ड का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा सिनेरियो। ये भी पीछे आया हुआ है, ये तो शायद अभी दो तीन पार्ट पहले ही ये वर्ड आया था सिनेरियो। इसका हिंदी मीनिंग होता है क्या, परिस्थिति, और होता क्या है, ये आपका नाउन होता है। तो इसको भी आप पीछे देख लेना। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट वर्ड है इम्प्लोइशन। इम्प्लोइशन जिसका हिंदी मीनिंग होता है अचानक पतन हो जाना। इम्प्लोइशन की बात करूं तो ये आपका क्या होता है, ये भी आपका एक नाउन होता है। कैसे रिलेट करेंगे इसको ट्रिक के साथ, देखिए इम्प्लोसियन मतलब इम को हम रिलेट करेंगे किससे, इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है ओशियन, ओशियन ये वो वाला ओशियन लिया, O C A N ocean. Impossible है कि ओशियन का अचानक क्या हो जाए, पतन हो जाए, ये बिल्कुल इम्पॉसिबल है। तो इम्प्लो इम्प्लोशियन का मतलब होता है को कोलैप्स या अचानक पतन हो जाना। लर्न हो गया होगा गाइस। नेक्स्ट देखते हैं फ्लिप साइड। फ्लिप साइड जिसका हिंदी मीनिंग होता है दूसरा पहलू, या होता क्या है ये आपका फ्लिप साइड, तो फ्लिप साइड आपका एक नाउन होता है। और कैसे रिलेट करेंगे इसको फ्लिप साइड को, आप देखना फ्लिप को रिलेट करेंगे किससे, फ्लिप कहते हैं ना फिसल गया मैं हल्का सा, तो भाई मैं फ्लिप को रिलेट करूंगा किससे, फिसलने से। और साइड, साइड को तो आपको पता है कि भाई कहते हैं ना कि एक तरफ दूसरी तरफ भाई साइड हो जाओ हमारे, तो क्या मतलब बराबर में आ जाना, दूसरी तरफ आ जाना, साइड हो जाना। तो फ्लिप मतलब फिसल गया, साइड मतलब होता है दूसरी तरफ। तो आप कह सकते हो कि भाई दूसरे पहलू पे अगर कोई कार्य हो रहा है तो वहाँ पे क्या कहेंगे? फ्लिप साइड। यार जैसे इसका वर्ड है वैसे ही इसका देखिए काम है। जब यहाँ पे साइड आ रहा है, साइड मतलब क्या होता है? दूसरी तरफ आ जाना। भाई कहते हैं ना कि भाई साहब आप इस साइड आ जाइए, तो मतलब क्या कहते हैं कि भाई दूसरी तरफ या दूसरे पहलू की जहाँ बात की जाए वहाँ पे क्या कहते हैं? Flip side. नेक्स्ट देखते हैं स्टेंस। स्टेंस जिसका हिंदी मीनिंग होता है दृष्टिकोण। क्या होता है स्टेंस? स्टेंस आपका एक नाउन होता है जिसका हिंदी मीनिंग होता है दृष्टिकोण, या आपका एक स्टेंस का, स्टेंस की अगर मैं बात करूँ तो इसका एक हिंदी मीनिंग मुद्रा भी होता है। क्या होता है इसका? इसको हम स्टेंस को मुद्रा भी कहते हैं, ठीक है। और कैसे रिलेट करेंगे स्टेंस? भाई इस टेंस, इस टेंस, इस टेंस को आप जब ही समझ पाएंगे जब आपका दृष्टिकोण आपका क्या होगा, सही होगा, या आपका एटीट्यूड या दृष्टिकोण देखने की तरीका आपका अगर सही है, जब ही आप इस टेंस को क्या करेंगे, सीख पाएंगे। लर्न हो गया होगा गाइस। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा पेर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है क्या? कटौती करना। क्या होता है पेर? पेर आपका एक वर्ब होता है। और कैसे रिलेट करेंगे इस ट्रिक के साथ? पेड़ को मैंने रिलेट करा पेड़, भाई पेड़, पेड़ को रिलेट करा किससे? पेड़ से। तो भाई आजकल पेड़ में बहुत ज़्यादा कटौती हो रही है, उस बहुत ज़्यादा क्या हो रहा है, उन्हें छीला जा रहा है, ठीक है, या किसी चीज़ को कसना काटना जहाँ बात की जाती है वहाँ पे पेड़ का वर्ड का हम प्रयोग करते हैं। तो पेड़ को, पेड़ को रिलेट करा किससे? पेड़ से। पेड़ में क्या हो रही है? कटौती हो रही है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा पोस्ट फॉर। पोस्ट फॉर क्या होता है? तैयार होना। ये आपकी एक फ्रेजल वर्ब है, पोस्ट, पोस्ट फॉर। नेक्स्ट देखते हैं फेस ऑफ करना। कैसे रिलेट करेंगे किसको? फेस ऑफ, फेस ऑफ क्या होता है? विवाद। ये भी आपका क्या है, एक फ्रेजल वर्ब है। और कैसे रिलेट करेंगे इसको? फेस ऑफ करना, ये वर्ड आप सुनते भी होते हो होंगे कहीं ना कहीं, कहते हैं ना फेस ऑफ कर रहा है वो, विवाद कर रहा है। भाई जब फेस से फेस मिलेगा तो क्या होगा? विवाद ही होएगा। कहते हैं ना कि फेस से फेस टू फेस हो जाना है, तो क्या करते हैं वो? विवाद करना आपस में। नेक्स्ट देखते हैं लीड टू, ये भी आपका क्या है, एक फ्रेजल वर्ब है, लीड टू, इसका हिंदी मीनिंग होता है परिणाम होना।
नेक्स्ट है स्पर्ट, ये पीछे आया हुआ है, एक बार आया है ये वर्ड पीछे। स्पर्ट क्या होता है? स्पर्ट, स्पर्ट आपका एक नाउन होता है, हिंदी मीनिंग होता है इसका तेजी से वृद्धि। कैसे रिलेट करेंगे इसको? देखिए स्पर्ट, स्पर्ट को रिलेट करना है स्पोर्ट्स से। भाई आजकल स्पोर्ट में बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, तेज़ी से वृद्धि हो रही है, लोग स्पोर्ट की तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। तो स्पोर्ट में आजकल तेज़ी से वृद्धि हो रही है और लोग स्पोर्ट की तरफ क्या ले रहे हैं, इंटरेस्ट ले रहे हैं। स्पर्ट मतलब क्या होता है, तेज़ी से बढ़ोतरी। नेक्स्ट देखते देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा हैज। हैज जिसका हिंदी मीनिंग होता है सुरक्षित करना। क्या होता है हैज? हैज आपका नाउन भी होता है और ये आपका वो भी होता है। ऊपर आपका स्पर्ट भी नाउन नाउन था और ये आपका नाउन और वो दोनों होता है हैज। कैसे रिलेट करेंगे हैज को? हैज को हम रिलेट करेंगे किससे? हैजा से। भाई हैजा बीमारी जो है उससे जो है लोगों को क्या करना है, सुरक्षित करना है, बुरे प्रभाव से लोगों को बचाना है कि भाई हैजा बीमारी से आप लोग बचें, ज़्यादा प्रदूषित खाना ना खाएं, गंदा जल का प्रयोग ना करें। तो हैज मतलब होता है हैजा, हैजा बीमारी से लोगों को क्या करना है, सुरक्षित करना है, बुरे प्रभाव से बचाना है। नेक्स्ट है हमारा टीयर, जिसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, टीयर तेज़ी से बढ़ना। टीयर मतलब रोना भी होता है, नहीं सॉरी आंसू होता है। टीयर मतलब क्या होता है, आंसू, आपको पता होगा, कॉमन वर्ड है। टीयर होता क्या है, तो टीयर भी आपका, आपका टीयर नाउन होता है और आपका वो भी होता है। कैसे रिलेट करेंगे टीयर को, कि तेज़ी से बढ़ना, कि आप के आंसू अब तेज़ी से बढ़ रहे हैं, आप तेज़ी से क्या रहे, रोने लग रहे हैं, और जिससे आपके आंसू में तेज़ी से क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, बढ़ रही है। तो आंसू तेज़ी से क्या कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, गिर रहे हैं। तो टीयर आंसू क्या हो रहे हैं, तेज़ी से बढ़ रहे हैं। लर्न हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अनटेम्ड, जिसका हिंदी मीनिंग होता है अनियंत्रित। क्या होता है अनटेम्ड? अनटेम्ड आपका एक एडजेक्टिव होता है। कैसे रिलेट करेंगे अनटेम्ड? भाई अनटेम को रिलेट, टेम्ड, टेम, टेम कहते हैं किसको, टाइम को कहते हैं ना, थोड़ा सा उस भाषा में कहते हैं भाई देसी लैंग्वेज, टाइम नहीं है भाई मेरे पे। तो अनटेम्ड, भाई मेरे पास अब टाइम नहीं है।
टाइम, टाइम मतलब टाइम नहीं है मेरे पास, क्यों? अब मैं बहुत ज़्यादा अनियंत्रित हो गया, अनकंट्रोल्ड हो गया हूँ, क्योंकि इतनी देर से मैं खेल रहा था अब और इच्छा शक्ति नहीं रही है, अब अब मैं अनियंत्रित हो गया हूँ, बाकी अब कल खेलेंगे, अब मेरे पास टाइम नहीं है। अनटेम्ड मतलब होता है अनियंत्रित होना। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा प्रीमा फेस। प्रीमा फेस जिसका हिंदी मीनिंग होता है प्रथम अवलोकन। प्रीमा फेस होता क्या है? तो ये आपका एक एडजेक्टिव भी होता है और ये आपका एडवर्ब भी होता है, ठीक है। कैसे रिलेट करेंगे? प्रीमा फेस, प्री, प्री क्या होता है? प्री एग्जाम, किसी भी चीज़ का जब हम पहला एग्जाम देते हैं, प्री होता है, मेंस होता है, तो उससे रिलेट करेंगे। पहला प्री माँ, मेरी माँ, मेरी मम्मी जो है प्री, प्री एग्ज़ाम क्या कर रही है? फेसी। मेरी मम्मी पहला प्री एग्ज़ाम फेस कर रही हैं, तो उनका क्या हो गया? प्रथम अवलोकन हो गया। द फर्स्ट कंसिडरेशन, प्रथम अवलोकन की जहाँ बात होती है वहाँ क्या आएगा? प्रीमा फेसी। प्री मतलब प्रथम, माँ मेरी मम्मी क्या कर रही हैं? फेस कर रही हैं प्रथम प्रयास किसी एग्ज़ाम का, प्रथम दृष्टि पर आधारित भी आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा कोविड, जिसका हिंदी मीनिंग होता है चेतावनी देना। क्या होता है कोविड? कोविड आपका एक नाउन होता है। आप इसको कोविड को आप रिलेट कर सकते हैं कोविड से भी। भाई कोविड में आजकल कितनी चेतावनी दी गई कि आप घर से बाहर ना निकलें, मास्क लगाई है, बार बार सैनिटाइजर का यूज़ कीजिए, ठीक है। तो कोविड को रिलेट करा किससे? कोविड से। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा bend over, bend over backwards, ज़रूरत से क्या होता है? ज़रूरत से ज़्यादा सहायता करना किसी की। ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप सहायता कर देंगे तो क्या हो जाएगा वो, उसको हिंदी में, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? Bend over backwards. Next देखते हैं अपीज। नेक्स्ट क्या है आपका? नेक्स्ट है अपीज। इसका हिंदी मीनिंग होता है खुश करना या शांत करना। अपीज मतलब क्या होता है? अपीज आपका एक वर्ब होता है। कैसे रिलेट करेंगे इसको ट्रिक के साथ? देखिए अपीज, छोटा बच्चा क्या कहता है कि भाई गुस्सा हो जाता है, तो उसके बाद मम्मी उसे कहती हैं कि भाई एक पीस, ए पीस है ना, ए पीस, एक, ए मतलब होता है भाई एक, और अपीस एक को मैंने रिलेट करा, ए से पीस मतलब होता है किसी चीज़ का पीस या या कह सकते हो किसी चीज़ का एक टुकड़ा या पीस, कहते हैं ना कि जब पेस्ट्रीज वगैरह आती है तो उसमें से एक पीस आप ले लीजिए, एक पीस आप ले लीजिए। तो भाई बच्चा कह रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा रोने लग गया, तो तुरंत मम्मी ने कहा ले एक पीस तू ले ले और तू जा खुश हो जा, मौज कर आराम से खाए से। तो अपीस मतलब क्या होता है? खुश होना या किसी को शांत कर देना, जो पहले गुस्से में था उसको शांत कर दिया एक पीस देकर। तो अपीस मतलब होता है खुश करना या शांत करना। नेक्स्ट है हमारा फ्लैग। फ्लैग मतलब क्या होता है? लड़खड़ाना। फ्लैग मतलब झंडा भी होता है। और फ्लैग होता क्या है? तो फ्लैग आपको पता ही होगा, फ्लैग आपका एक नाउन होता है और फ्लैग मतलब लड़खड़ाना भी होता है। तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं भाई फ्लैग है, झंडा फहराते फहराते समय वो लड़खड़ा गया क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। तो लड़खड़ाना, फ्लैग मतलब झंडा भी होता है और फ्लैग मतलब लड़खड़ाना भी होता है। नीचे एक वर्ड है वाइएबल, ये पीछे आया हुआ वर्ड है जिसका हिंदी मीनिंग क्या होता है? व्यवहारिक। मैंने बताया था कि वाई भाई मैं एबल हो गया हूँ, क्यों? क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा क्या हूँ, व्यवहारिक हूँ किसी के साथ। तो ये थे गाइज आज के आपके कुछ वर्ड। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और यही वर्ड कोई भी एग्जाम दे लेना। मैं बार-बार कहता हूँ आपको यही वर्ड मिलेंगे, या आप घर पे अगर प्रैक्टिस भी करते होंगे पैसेज की या आर्टिकल पढ़ते होंगे तो यही वर्ड आपको देखने को मिलते होंगे। तो गाइज़ आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching my video. Thanks.